नमस्कार, mudda aap ka लेकर मैं आकांक्षा हाजिर हूं। आजकल बड़े ही नहीं बल्कि बच्चे भी स्मार्टफोन के आदी हो चुके हैं। अब Social media की यदि हम बात करें तो वो तो हमारी जिंदगी का एक काफी एक्टिव हिस्सा बन चुका है, जिसे ना चाहते हुए भी हम इग्नोर नहीं कर सकते। और आज के दौर में बच्चों के बीच कार्टून काफी पसंद किया जाता है, न केवल बच्चों द्वारा बल्कि बड़े भी इसे काफी पसंद करते हैं। तो कार्टून का क्या इफेक्ट होता है हम पर, इसी विषय पर आज हम बात करेंगे। और इस विषय पर बात करने के लिए हमारे मेहमान भी हमसे जुड़ चुके हैं। तो चलिए करते हैं अपने मेहमानों से आपका परिचय। तो आपको बता दें कि आज हमारे साथ इस डिबेट में जुड़ रही हैं डॉक्टर भूमिका गिजरे, जो कि सलाहकार भी हैं और मनोवैज्ञानिक भी। साथ ही जुड़ रहे हैं राकेश ठाकुर, जो कि सामाजिक कार्यकर्ता हैं, और भोपाल से हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ रही हैं संध्या पारेख, जो कि सोशल एक्टिविस्ट हैं। आप तीनों का बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार जी। सबसे पहला सवाल डॉक्टर भूमिका आपसे कि ये जो कार्टून देखने का इम्पैक्ट पड़ता है वो किस तरह का पड़ता है हमारे मन मस्तिष्क पर, खासतौर पर बच्चों पर?
अ, बच्चे जनरली कार्टून देखने की उम्र उनकी शुरू हो जाती है, बहुत छोटे उम्र से ही लोग देखना शुरू करते हैं, because movie उनके आउट ऑफ रेंज होती है समझने की, उन्हें कुछ समझ में नहीं आता है, ना ही बहुत ज़्यादा कलरफुल ना होने के कारण उनको इंटरेस्ट भी नहीं आता है, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा कलरफुल चीज़ों से अट्रैक्ट होते हैं। तो उनके लिए कार्टून्स मूवी या एनिमेशन स्टोरीज बनाई जाती है। बट, अ, अगर ब्रेन डेवलपमेंट की बात देखा जाए तो सारा बिहेवियर ब्रेन से ही, अ, जुड़ा हुआ रहता है। बहुत सारे तरीके की नर्व सेल्स डेवलप हो रही होती है बच्चों में। 12 साल तक के ऐसा माना जाता है रिसर्च में कि जितनी भी इंटेलिजेंस हम में ऑलरेडी है ब्रेन के अंदर, अगर उसमें से कुछ चीज़ें डेवलप नहीं हुई, अ, उसका यूज़ नहीं हो पाया, तो 12 उम्र के बाद में वो चीज़ें सिकुड़ने लगती है, मीन्स उसका यूज़ नहीं होने के कारण वो ख़त्म होने लगता है। और अगर बच्चे बहुत ज़्यादा छोटे उम्र में कार्टून्स देखते हैं या स्क्रीन टाइम का यूज़ करते हैं तो कहीं ना कहीं उनके डेवलपमेंट में इफेक्ट आता है। ये बहुत सारे रिसर्च में ऑलरेडी प्रूफ हो चुका है कि, अ, 80% उनके बिहेवियरल में साइकोलॉजिकल इफेक्ट होता है, अ, कार्टून देखने के द्वारा। लेकिन बहुत अच्छे अच्छे कार्टून्स भी हैं और, अ, ऐसे भी कार्टून हैं जिसका साइड इफेक्ट और नेगेटिव इम्पैक्ट्स भी पाए जाते हैं। सो हमको ये देख लेना चाहिए कि बच्चा क्या देख रहा है और उसमें क्या-क्या एलिमेंट्स है, तो जिससे कि वो देखे और उस तरीके की चीज़ें ही ग्रैब करे, उनके दिमाग में वही चीज़ें स्किल्स डेवलप हो, तो कार्टून एक अच्छे रूप में प्रभावित होता है, वरना फिर वो बहुत सारे डैमेज कर देता है ब्रेन में अगर वो गलत चीज़ों को अडॉप्ट करने लगे तो। और जैसे कि फिजिकल डेवलपमेंट हो रहा होता है, कम्युनिकेशन डेवलपमेंट हो रहा होता है, जब बच्चा ऑब्जर्व करना सीखता है, लिपसिंग देखता है, तो अगर कोई ऐसे कार्टून्स देखते हैं जिनकी स्पीच क्लियर नहीं है, जैसे ऑगी एंड द कॉकरोच है, उनके स्पीच is not good, उनके जो टेक्सचर है और जो पिच है, वॉल्यूम है, जो डायलॉग्स है that is not good for the kids. और भी ऐसे बहुत सारे कार्टून्स हैं, एग्जैक्टली नेम हम नहीं बोल सकते सबके, जिसमें कि डायलॉग्स is not good और जो मॉड्यूलेशन है वो अच्छे नहीं होते। तो बच्चे तो सीधा उनको देख के ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो एग्जैक्ट वो उसको कॉपी कैट करते हैं और वो वैसा ही बोलना शुरू कर देते हैं। फिर पेरेंट्स का कंसर्न हो जाता कि तो स्पीच ही नहीं आ रही है, डेवलप नहीं हो रही है। But it's not like that. आप अगर रेगुलर उनसे जितना वो कार्टून देख रहे हैं उतना ही अगर बड़े उनसे बातें करेंगे तो उसकी बजाय शायद अच्छा स्पीच डेवलप हो जाए। बट टाइम कम होने के कारण, फैमिली में ज़्यादा इंटरेक्शन कम होने के कारण वो सीधा कार्टून का असर वो कॉपी कैट करने लगते हैं और स्पीच डेवलपमेंट में इम्पैक्ट हो जाता है वो।
जी जी बिल्कुल, उनके मानसिक विकास के साथ साथ उनका शारीरिक विकास भी प्रभावित होता है और निश्चित रूप से इससे हम सभी सफर कर रहे हैं। संध्या पारेख जी हमारे साथ जुड़ी हुई भोपाल से। संध्या जी, आपसे जानना चाहेंगे, एक टाइम था जब कार्टून कैरेक्टर्स की शुरुआत हुई थी दूरदर्शन के चैनल से, जिनका मोटिव था एजुकेशन को उस कार्टून फॉर्म से बच्चों तक पहुंचाना, और उसके बाद बहुत सारे चैनल्स आए, बहुत सारे कार्टून के प्रोग्राम्स आए जिनमें जो एजुकेशन था वो कहीं पीछे रह गया और मनोरंजन आगे आ गया। तो अब जिस तरह से कार्टून्स हम देख रहे हैं, आपको क्या लगता है, क्या ये हमें कहीं एजुकेशन देते हैं?
देखिए, ऐसा है कि बहुत सारे कार्टून है जिसपे कुछ ज्ञानवर्धक चीजें होती हैं, लेकिन अधिकतर बच्चों को वो पसंद नहीं है, है ना। वो बच्चे लोग अधिकतर कुछ ना कुछ ऐसा ही देखते हैं। अधिकतर मोटू पतलू आ रहे हैं तो भीम है तो नोबिता, और वो एक सिंचन, वो मैंने बहुत देखा। लेकिन वो हमेशा जैसे मम्मी की बुराई करता रहता है, मम्मी आप तो हमेशा खाना खराब बनाते हो, मम्मी आप तो हमेशा ऐसे करते हो। बच्चे लोग वैसा ही सीखने लग गए आजकल।
जी।
क्योंकि मैंने अभी एक जगह मेरे एक मामा जी का पोता, वो एग्जाम देने आया था सैनिक वाला, तो वो बता रहे थे कि वो है ना ऐसे कुछ भी उसने देखा और वैसे ही काम करने लग गया था। फिर उन लोगों उन लोगों ने उसको समझाया ऐसे नहीं करना है, ऐसे करना है। तो फिर ऐसा लगता है कभी कभी तो ऐसे ऐसे कार्टून आते हैं कि बच्चे लोग वो देखते हैं और वैसे ही काम करते हैं, वैसी आवाजें निकालता है। जैसे अभी मैडम ने बोला कि उनकी वॉइस क्लियर नहीं होती और वो कुछ भी बोलते हैं और वैसे ही बच्चे बोलते हैं, तो ये बहुत गलत प्रभाव पड़ रहा है। और आजकल तो देखा है वो इतना सा बच्चा जो तीन महीने का होगा तो बच्चे को अभी नहीं मालूम है कि मुझे मोबाइल चलाना है या मुझे देखना है, तो ये जो पेरेंट्स है वो उसको दिखा दिखा के ऐसे आदत कर देते हैं, मतलब उनको शौक आता है, अरे देखो ये देखो ये देखो, और फिर उसको दूध पिला रहे या खाना खिला रहे।
जी।
अब वो बच्चे की आदत क्या पड़ जाती है कि अब वो मोबाइल देख रहा है। मैं अभी जयपुर से आ रही थी, ट्रेन में एक बच्चा ऐसे मोबाइल देखता जा रहा है, उसके पापा उसको कुछ भी खिलाते जा रहे हैं। अब वो बच्चा जब मोबाइल देख के खा रहा है, और आज के समय में 90% बच्चे ऐसे ही हैं, 90%, क्योंकि मैंने जितनों को देखा सब ऐसे ही है, कुछ होंगे एक दो बच्चे मतलब 100 में से 10 मान लो कि वो ऐसे होंगे जो बिना मोबाइल के खाना खा रहे हैं।
जी।
अब वो बच्चा जब खाना खा रहा है, मोबाइल देख रहा है, पूरा ध्यान मोबाइल पे है, क्या खा रहा है उसको कुछ पता नहीं, क्या स्वाद है कुछ पता नहीं, पेरेंट्स मुंह में डाले जा रहे हैं, डाले जा रहे हैं, बच्चा खाए जा रहा है, मोबाइल देखे जा रहा है, बस ये चल रहा है। तो ये बहुत गलत है, है ना?
जी जी, बहुत अच्छा ऑब्जर्वेशन आपने यहाँ हमारे दर्शकों के साथ साझा किया।
बच्चा जो
निश्चित रूप से ये तो हम सभी पेरेंट्स फेस कर रहे हैं और अपने आसपास देखते भी हैं। राकेश जी हमारे साथ हैं जो बच्चों के बीच काम करते हैं। राकेश जी, आपसे जानना चाहती हूँ कि आपको क्या लगता है, ये जो कार्टून कैरेक्टर से हमारी कनेक्टिविटी बढ़ी है, इसके लिए क्या पेरेंट्स दोषी हैं?
आ, कुछ हद तक पेरेंट्स ही दोषी हैं, इसलिए क्योंकि आ, मैं एक आपको एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ।
जी।
एक्चुअली हम लोग स्पेशली एबल्ड बच्चों के साथ डील करते हैं, उसमें एक कैटेगरी होता है ऑटिज्म। तो ऑटिज्म जो रहता है वो कम्युनिकेशन उसका ऑलरेडी लैकिंग रहता है और वो सेल्फ ओरिएंटेड रहता है, अपने ही एक उनकी दुनिया रहती है उसी में रहता है। अब उसमें वो बच्चा मोबाइल ऑपरेट करना सीख गया, कंप्यूटर ऑपरेट करना सीख गया, लैपटॉप से यूज़ कर रहा है, कार्टून निकाल रहा है, बहुत सा चीज़ इंजॉय कर रहा है, उसमें कुछ एडिट भी कर रहा है। अब पेरेंट्स का ये मानना है, अरे हमारा बच्चा देखो बाकी बच्चों से बहुत तेज है, वो कंप्यूटर में अच्छा से कर रहा है, लैपटॉप यूज़ कर रहा है, मोबाइल में ऐसा ऐसा चीज़ खोल देता है सर जो हम लोग नहीं कर सकते।
हम्म।
तो ये मैं बोलूँ वो तो सिर्फ स्क्रीन टाइम के लिए है ना, आप उसका इंटेलिजेंस क्या कर रहा है बच्चा ये भी देखो ना। क्योंकि ऑटिज्म जो कैटेगरी जो बच्चे रहते हैं वो हाईली इंटेलिजेंट रहते हैं। हमने अपने इतिहास में देखा, बहुत सारे मूवी वगैरह में भी आप लोग देखे होंगे, एल्बर्ट आइंस्टाइन से लेके बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिसमें थोड़ा ऑटिज्म के फीचर्स थे और वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी किए। लेकिन जब उसका टाइम इन्वेंशन का है, उस बच्चे को अपने आप को सेल्फ मोटिवेट करके डेवलप करने का टाइम है, उस समय बच्चा पूरा टाइम स्क्रीन को दे रहे हैं। अब वहां पर वो सीख नहीं रहा है कुछ, वो मात्र इंजॉय कर रहा है और उसके साथ का कुछ बैड हैबिट्स आ रहे हैं। जैसे कि वहाँ पे देखा जाता है कि बहुत ऑलरेडी ऑटिज्म बच्चों में इको का प्रॉब्लम रहता है, जो भी बात है तो डबल बार रिपीट करते हैं, दो बार तीन बार ऐसा रिपीट करते हैं। आप कई देखते हैं कार्टून में कि वहां पे भी रिपीट होता है तो वो उसको और हैबिट में डाल देता है कि भैया मैं सही हूँ, ये देखो यहाँ पे भी तो वो चीज़ हो रहा है तो मैं इसको इमिटेट क्यों ना करूँ, ये उसके व्यवहार में आता है। फिर बाद में पेरेंट्स का शिकायत रहता है कि सर ये वहाँ पे वायलेंट हो जाता है बाकी बच्चों के साथ, स्कूल में, क्लासेस में, बाकी बच्चों के साथ कोप अप नहीं कर पाता है। तो यहाँ पे तो कहीं ना कहीं दोस्त पेरेंट्स का ही है ना, क्योंकि वो जानते हैं कि बच्चे में अगर मेरे प्रॉब्लम है फिर भी हम उसको इस चीज़ में लेके जा रहे हैं तो ये तो कहीं ना कहीं गलत हो जाएगा। तो ये मेरा ऑब्जर्वेशन है।
जी जी, बहुत अच्छा ऑब्जर्वेशन आपने शेयर किया। यदि हमें पता है कि हमारे बच्चे में क्या कमी है और क्या बहुत अच्छा है, तो उसे शेप देना हमारा जो है वो कर्तव्य होना चाहिए और हमें उसे सही दिशा देनी चाहिए। डॉक्टर भूमिका, आपसे जानना चाहूंगी कि हमने देखा है जो बच्चे कार्टून वॉच करते हैं वो थोड़े क्रिएटिव तो होते हैं, लेकिन वो बहुत ज्यादा हाइपर होते हैं, वो सोशल नहीं होना चाहते, वो किसी और की सुनना नहीं चाहते। उनको लगता है कि कार्टून कैरेक्टर जैसा ही कोई उनके जीवन में आ जाए और उनकी जो काल्पनिक दुनिया है ना वो उसी को सच मान लेते हैं। इस विषय में आपका क्या ख्याल है?
सर ने भी बहुत अच्छी बात कही ऑटिज्म की। तो अभी जैसे कि मैं इस फील्ड में ही हूँ चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट में, तो रोज ही हफ्ते में दो तीन ऐसे केसेस आते हैं जिसको हम आज के दुनिया में अभी हम उसको वर्चुअल ऑटिज्म के नाम से वो जाना जाता है, because biological कोई इलनेस नहीं है, मम्मी पापा भी जेनेटिकली बहुत अच्छे हैं, कोई मेंटल केस हिस्ट्री नहीं है, बट कुछ ऐसे सिम्टम्स बच्चा डेवलप कर रहा है आफ्टर बर्थ कि वो ऑटिज्म फीचर्स में अन, के अंतर्गत आ रहा है। तो उसमें आई कांटेक्ट नहीं करना होता है, जब नाम बुलाओ बच्चे का तो वो सुनता ही नहीं है, तो बच्चे को मम्मी पापा को कई बार लगता है कि सुनाई में प्रॉब्लम है कि नहीं, हियरिंग इश्यूज है क्या, तो पूरा वो डायग्नोसिस होता है। तो चूंकि बच्चा स्क्रीन टाइम बोलो या कार्टून बोलो, कार्टून स्क्रीन में ही रहता है, that's why screen time बहुत बढ़ जाता है। उसके कारण मैंने पहले भी बताया कि बहुत सारे ब्रेन के केमिकल्स इम्बैलेंस होते हैं। जब वो शेप अप हो रहा होता है उस वक्त ही अगर कुछ चीज इंटरफेयर हो हमारे कोई भी पैटर्न में तो वो ब्रेक हो जाती है। और फिर जैसे कि पहले हम लोग बहुत खेला कूदा करते थे बाहर में, क्योंकि इतनी अच्छी हाई डिफाइंड मूवीज या एनिमेशन मूवीज होते ही नहीं थे, इतनी अच्छी टीवी नहीं होते थे, गैजेट्स नहीं होते थे, तो हम बाहर खेलते थे। अब बच्चे सिक्सटी परसेंट घर पे टीवी देखना पसंद करते हैं क्योंकि इतनी अच्छी अच्छी चीजें आ गई है, और उसके कारण वो सोशलाइजेशन से बहुत दूर हो रहे हैं। लोगों से बातचीत कैसे करनी है, बातें सुनना कैसे है, ऑब्जर्व कैसे करना है, तो नेचुरल चीजों से दूर जाने के कारण वो सारी चीजें उनको ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं हो पा रहा है। तो वो एक ही दिशा में जाने के कारण जो बाकी जो और जो हमारे सेंस है, नर्व सिस्टम है, वो कहीं ना कहीं अपनी भरपाई नहीं कर पा रहे। इसके कारण जल्दी से गुस्सा आना, हार्मोन्स डेवलप नहीं हो पा रहे हैं, इसके कारण एंगर इश्यूज आना, ये सारी चीजों का बहुत अभी आ, सामना कर रहे हैं हम लोग। तो इसके लिए थेरेपीज होती है, अवेयरनेस हमको क्रिएट करना पड़ेगा माँ बाप में कि जरा भी ऐसे कोई सिम्टम्स दिखते हैं तो आप तुरंत डायग्नोसिस करवाइए, थेरेपिस्ट के पास ले जाइए, डॉक्टर के पास ले जाइए, क्योंकि जितना लेट हम इसको करेंगे उतना लाइफस्टाइल में प्रॉब्लम होगी बच्चों की। और आजकल स्कूल में बहुत प्रॉब्लम्स आ रही है, एडमिशन नहीं मिल पाता फिर, क्योंकि सिटिंग टॉलरेंस नहीं होता है बच्चों में, वो हाइपर एक्टिव होने के कारण एक जगह बैठना नहीं सीख पाते हैं, टॉयलेट का सेंस नहीं हो पा रहा है बहुत बड़े होते तक। बहुत सारे बच्चे डायपर में, because sense develop नहीं हो पा रहा है, जो हमारे सेंस इंद्रियाएं होती है वो डेवलप ही नहीं हो पा रही है स्क्रीन टाइम के कारण या अनसोशलाइज एनवायरनमेंट होने के कारण। सो ये सब स्कूलों में बर्दाश्त नहीं किया जाता है, तो एडमिशन में प्रॉब्लम्स आ रही है। तो और कार्टून सिर्फ नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है ऐसी बात नहीं है। जैसे कि अब ये दौर ऐसा चल रहा है कि हम किसी भी चीज को बदल नहीं सकते, it's not in our hand. तो देखना है टीवी भी, Social media भी देखना है, कार्टून्स भी देखना है, बट एक एलिमेंट्स चेक कर लो कि बच्चा क्या देख रहा है। और हर कार्टून में नेगेटिव पॉजिटिव दोनों होते हैं, चाहे पोपोय ले लो, छोटा भीम ले लो या डोरेमोन ले लो, कोई भी हो, उसमें पॉजिटिव प्लस नेगेटिव दोनों होता है। वो हमारे ऊपर है, हम उसको नेगेटिव को कैसे पॉजिटिव में कन्वर्ट करें। अगर बच्चा कुछ चीजें देख लिया है तो उसको फैक्ट चेक दो अपने लाइफ का कि ये फिक्शन है, ये रियलिटी नहीं है, बट ये पावर होना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए खाना खाना चाहिए। ये जो उड़ रहा है ये फिक्शन है, ये आपके एंटरटेनमेंट के लिए बना हुआ है। तो जब हम ये डिफरेंस सिखाना शुरू करेंगे फ्रॉम the early stage, बच्चा का ऑब्जर्वेशन चेंज होगा, बच्चा समझने लगेगा। बट हम अगर छोड़ देंगे कि मैं खाना बना लेती हूँ तब तक बच्चा टीवी देख रहा है, मैं कुछ और कर लेती हूँ जब तक टीवी देख रहा है, तो फिर उस, वो रियलिटी फैक्ट चेक कभी नहीं कर पाएगा और वो अपने दुनिया में वो बिजी हो जाते हैं और बहुत सारे डिसऑर्डर्स का फिर सामना करना पड़ता है।
जी, बहुत बहुत सारे पॉइंट्स आपने बहुत अच्छे ढंग से प्रस्तुत किए और संध्या जी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, संध्या जी की तरफ रुख करेंगे और एक बात का जिक्र जरूर करूंगी कि हमारे पास कोई ऑप्शन नजर नहीं आता तो हम बोलते हैं बच्चों को टीवी देख लो या मोबाइल पर कार्टून देख लो। अच्छा, दूसरे चैनल के दूसरे सीरियल्स को हम उनको अलाउ नहीं कर सकते, इसलिए हमें लगता है cartoon is the best thing, इसलिए हम कार्टून की तरफ मोटिवेट कर देते हैं। बच्चा छोटा सा छोटा रहे, बड़ा से बड़ा, और वो इतनी तेजी से स्क्रीन आउट होता है कि माइंड के जो हार्मोन्स होते हैं वो इतनी तेजी से उसे कैप्चर करने की कोशिश करते हैं, तो स्क्रीन टाइम बहुत बढ़ जाता है। और पेरेंट्स के पास क्योंकि समय की कमी है, उनके पास ग्रैंड पेरेंट्स नहीं है जो उनके साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करे, ये भी एक प्रॉब्लम है। तो एक जो समय था, जो हमारे बचपन की यदि हम बात करें तो हम सब मैगजीन्स पढ़ा करते थे, दादी नानी के साथ बैठकर बातें किया करते थे। ये जो लैक है ना, ये जो दूरी है रिश्तों की, वो भी कहीं ना कहीं कारण है कि हम बच्चों को इस तरह चीजों की ओर रुख करवाते हैं। तो संध्या जी, आपसे जानना चाहूंगी कि जिन घरों में ग्रैंड पेरेंट्स हैं और यदि उस घर में बच्चे को कार्टून की लत लगी हुई है तो उस समय ग्रैंड पेरेंट्स की क्या भूमिका हो सकती है और पेरेंट्स की क्या भूमिका हो सकती है?
देखो, दोनों की भूमिका है तो सबकी होना चाहिए, क्योंकि छोटा बच्चा है अगर घर में तो सभी को उसको देखना है कि क्या कर रहा है। लेकिन हाँ, जैसे दादा दादी हैं, अब आजकल क्या हो गया है, दादा दादी को भी पहले के समय में उन्होंने भी कभी मोबाइल देखा नहीं, कभी मतलब क्योंकि उनके टाइम पर इतना मोबाइल रहता ही नहीं था, तो उन्होंने मोबाइल देखा नहीं या कुछ भी। उन्होंने बहुत से ग्रैंड पेरेंट्स रहते हैं, वो क्या सोचते हैं, हमें जो नहीं मिला वो हमारे बच्चों को मिल रहा है, उनके बच्चों को मिल रहा है, तो और शौक से दिखाते हैं। जबकि उनको क्या करना चाहिए, जैसे पेरेंट्स है अगर जॉब में है कुछ है तो उनको तो फटाफट काम करके जाना है, तो दादा दादी जो घर में है उनको बिठा कर बच्चों को थोड़ी कहानी वगैरह सुनाए कि अरे रखो मोबाइल, कितनी देर तक देखोगे, चलो हम आपको कहानी सुनाते हैं। ऐसे भी कहानी सुना सकते हैं, जरूरी नहीं है कि वो मोबाइल पे ही देखे, है ना पेरेंट्स।
जी।
और फिर थोड़ी देर पढ़ने भी बिठाए, थोड़ा बच्चे से ये भी ले कि उसको क्या चाहिए, क्या उस टाइम में उसका इंटरेस्ट है, है ना, और उसके साथ बैठे। अगर वो मोबाइल भी देख रहा है तो उसके साथ बैठे, भले वो पेरेंट्स हो या ग्रैंड पेरेंट्स हो, दादा दादी नाना नानी जो भी हो, तो उसके साथ बैठ के देखे कि बच्चे को इंटरेस्ट क्या है, वो क्या देख रहा है, है ना। बच्चे को कभी भी अकेले मोबाइल के साथ ना छोड़ें, क्योंकि वो कार्टून अपने सामने कार्टून देख रहा है और मोबाइल पे तो आपने देखा ही है, कुछ भी स्क्रॉल करते जाओ कुछ ना कुछ आता ही रहता है।
जी।
तो बच्चे क्या देखते हैं, कहाँ से कहाँ पहुंच गए, ऐसा भी हो जाता है कभी कभी, तो वो बहुत नुकसानदायक है। तो साथ में बैठना चाहिए, बाहर ले जाके खिलाना चाहिए। कभी पहले अपने समय में अपन लोग वो चंगा अष्टा ऐसे बनाते थे, शायद आप लोगों ने भी खेला होगा, घर में बैठ के खेलते वगैरह सब लोग।
जी।
तो वैसे घर में भी ऑन डोर भी कर सकते हैं, बाहर वाले आउटडोर भी गेम कर सकते हैं, शाम को पार्क में ले जा सकते हैं कि इतनी देर आप मोबाइल में बैठोगे, इससे अच्छा चलो अपन थोड़ी देर बाहर घूम के आते हैं। तो ये सब अपन कर सकते हैं बच्चों के साथ।
जी राकेश जी, आपकी तरफ रुख करती हूँ। और आजकल ना बहुत सारे बुक्स जो हैं वो एनिमेटेड फॉर्म में भी आ गए हैं। खास तौर पर यदि मैं छोटे बच्चों के एजुकेशन की बात करूं तो उनकी क्लासेस में ना कुछ ऐसे डमी क्लासेस भी होती हैं जिसमें उनको जो लिटरेचर पढ़ाया जाता है वो एक एनिमेटेड फॉर्म में भी पढ़ाया जाता है, जो कि कार्टून कैरेक्टर के रूप में होता है। उस समय भी बच्चे का इंटरेस्ट जो है वो उस तरफ रहता है और वो घर पर भी वो चीज तलाशने की कोशिश करता है। तो ये जो हमने बुक को पढ़ाना बंद करा के बुक का जो इलेक्ट्रिक फॉर्म रख दिया है, आपको क्या लगता है, क्या ये उचित है?
आ, मेरे हिसाब से मैम थोड़ा उचित नहीं है। <clears throat> इसके लिए क्या है कि <clears throat> मैं अपनी आप बीती बताता हूँ। मेरी गुड़िया क्लास फोर्थ में है। आ, हुआ ये कि मैं उसे पहले बताता था कि हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स है कैसे है। फर्स्ट फ्रीडम फाइटर हमारी रानी लक्ष्मीबाई, जो सब लोग जानते हैं, आपको वैसा बनना है। हम एक, एक रोल मॉडल उनके सामने क्रिएट कर रहे हैं। After the creation of the role model हम उनको बताते हैं कि ऐसे तो वो मोबाइल में देखते हैं, कंप्यूटर में देखते हैं, तो मैं बोले इसमें देख के कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि इसमें मात्र वही फैक्ट दिखाया जाएगा जो उन्होंने बनाया है।
जी।
आपको अगर इसको देखना है अच्छे से बच्चा, तो कुछ मत करो, आप बुक निकालो, बुक को आप स्टडी करो। तो उसने बुक मंगाया, लाइब्रेरी से मैं बुक लेके आया रानी लक्ष्मीबाई का, और मैं बच्चों वाला ही टाइप का बुक लेके आया जिससे उसको ज़्यादा कंफर्टेबल फील हो।
हम्म।
उसने देखा, फिर पूरी स्टोरी पढ़ा, तो मैं ये देखा कि जितना स्क्रीन टाइम में वो एक बार में देख के ना भूल जाते थे कुछ दिन में। अब वो बुक में देखी, बुक का इतना अच्छे से याद है कि लाइन याद है कि मणिकर्णिका कब उसकी शादी हुई, कैसे उसके साथ कैसे हुआ, ब्रिटिश के साथ कैसे लड़ाई हुआ, ये सब उन्होंने देखा और आज भी उसके दिमाग में एकदम छपा हुआ है। तो यहाँ से ये मेरे को समझ में आता है कि जो हम पढ़ते हैं वो हमारे दिमाग में स्थिर रहता है और जो हम देखते हैं वो कुछ समय के लिए रहता है, क्योंकि यहाँ पे हमारा विजन और मस्तिष्क दोनों एक साथ काम करता है। वहां पर क्या रहता है कि हम सुनते भी हैं, देखते भी हैं और समझने का कई बहुत कम यूज होता है, लेकिन जब हम कंसंट्रेट करके किसी चीज को देखते हैं, पढ़ते हैं, तो वो पूरा का पूरा हमारा माइंड कैप्चर करता है।
हम्म।
तो ये ऐसा लगता है कि ये ज़्यादा बेहतर रहेगा थिंग आज के डेट में बच्चों को कार्टून की तरफ रुख करने के बजाय उनको कुछ एनिमेटेड बुक ही ले आओ, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक वाले नहीं, ऑडियो बुक्स नहीं, उनको ओरिजिनल जो बुक्स हैं वो ला के दें, उसमें वो देखेंगे तो उनको ज़्यादा अच्छा लगेगा और ज़्यादा कुछ सीख पाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये रहता है कि जब वो स्क्रीन करते हैं, स्क्रीन में देखते हैं, स्क्रीनिंग में रहते हैं, वो पेरेंट्स जो उनके साथ रहते हैं या ग्रैंड पेरेंट्स रहते हैं या टीचर रहते हैं, उनके साथ क्वेश्चन नहीं करते। यहाँ पर क्या रहता है, जब वो बुक को खुद ऑब्जर्व करते पढ़ते हैं, वो क्वेश्चन करते हैं, पापा इसके साथ ये क्या हुआ, इसके साथ ये क्यों नहीं हुआ, पापा ये ऐसा क्यों नहीं होना चाहिए था, ये क्वेश्चन करते हैं। तब हम अपना भी व्यूज देते हैं, हम ये भी देख सकते हैं कि बच्चे बच्चों का विचार क्या आ रहा है, पॉजिटिव विचार आ रहा है, नेगेटिव विचार आ रहा है, वो आगे और कितना लेके जाना चाह रहे हैं उनके एक्सपेक्टेशन को, ये सब हम देख पाते हैं उसमें। तो ये है।
जी, बहुत अच्छे से आपने अपने उदाहरण के साथ इसे प्रस्तुत किया और आपने बहुत अच्छी बात कही कि प-, जब हम पढ़ते हैं ना तो हमारा दिमाग भी हम उसमें लगाते हैं, लेकिन जब हम किसी चीज को देख रहे होते हैं तो उस समय हमारा जो पूरा फोकस होता है वो उस दृश्य की तरफ रहता है जो छूटे ना, और इसलिए शायद वहां पर हम अपना इनपुट लगाने की कोशिश नहीं करते। फिर एक जो झलक हमारे मन में बैठ गई है, कहीं सबकॉन्शियस माइंड में जो चीजें रह गई है, उसका हम एनालाइज करते हैं जरूर। अ, डॉक्टर भूमिका, आपसे जानना चाहूंगी मैं कि जब हम बात कर रहे हैं इसके इफेक्ट की, तो कुछ विषय ऐसे होते हैं जिस पर ना हम खुलकर बात नहीं कर पाते, और कुछ विषय ऐसे भी होते हैं जिसको बच्चों को बताना बहुत जरूरी होता है। वैसी चीजों के लिए भी आजकल कार्टून कैरेक्टर्स का प्रयोग किया जा रहा है। जैसे गुड टच बैड टच की मैं बात करूं तो उसमें भी एनिमेटेड फॉर्म में बहुत सा-, सारी जगहों पर, स्कूलों में, कॉलेजेस में और बहुत सारी जगहों पर, अ, एनिमेशन फॉर्म में इसे सिखाया जा रहा है। तो हम उसका एक पॉजिटिव फैक्टर भी देख रहे हैं। तो आपको क्या लगता है कि इस जो कार्टून कैरेक्टर का प्रयोग हम कर रहे हैं, इसे हमें किस फॉर्म में करना चाहिए, इसमें आपका क्या मत है?
जैसे कि मैंने पहले भी बोला था कि हर चीज के दो पहलू होते हैं, पॉजिटिव ऑल्सो नेगेटिव ऑल्सो। अभी जैसे कि सर ने बोला कि बुक अच्छी होती है, नो डाउट बुक बहुत अच्छी होती है, बुक्स पढ़ना चाहिए, बुक से हमारा कॉग्निशन मीन्स माइंड बहुत अच्छा अलर्ट होता है, स्ट्रांग होता है। बट एक फैक्ट ये है कि हम इसमें कुछ कर नहीं सकते, ये नेचर की बनाई हुई प्राकृतिक देन है कि हमारी सबसे ज्यादा नसें आंखों से जुड़ी हुई है ब्रेन तक, कनेक्टिविटी। तो हम जो देखते हैं वो सीधा ब्रेन तक कनेक्ट होता है, इसलिए बहुत जल्दी जो अट्रैक्टिव चीजें रहती है उसका जो हमारा सेंस ऑर्गन्स है वो पूरी तरह वहां पे एंगेज हो जाता है। तो इसका ही फायदा उठाने के लिए कि जल्दी बच्चे को चैप्टर समझ में आए, ऑडियो विजुअल लर्निंग आजकल अपने एकेडमिक में इन्वॉल्व किया गया है सीबीएसई स्कूलों में, आईसीएसई स्कूलों में, जो कि पहले नहीं था। आजकल लिटरेचर के साथ में एक सीडीज दी जाती है क्योंकि बच्चे आजकल बहुत ज्यादा स्क्रीन टाइम पे इन्वॉल्व है, उनको वो ज्यादा पसंद आ रहा है, तो चैप्टर तो पढ़ना ही है, तो चलो वीडियो, ऑडियो और विजुअल, मतलब सारे सेंस ऑर्गन्स को यूज करके अगर बच्चा वो चीज करेगा तो उसको ज्यादा अच्छे से लर्न होगा। तो उसके दोनों साइड्स है, पॉजिटिव भी नेगेटिव भी। तो अब जो कि ये आ, हालात ही ऐसे हैं, ये पार्ट बन गया हमारे लाइफ का, तो इसमें से हमको कुछ पॉजिटिविटी निकाल लेनी है। तो अब बच्चा अगर देख रहा है, चाहे एनिमेटेड मूवीज हो या कार्टून्स हो, Social media हो, तो मैंने आपको बोला कि एलिमेंट्स चेक कर लीजिए कि वो चीज़ नहीं होनी चाहिए, कि जैसे कि टॉम एंड जेरी है। अब बच्चा उसमें से कई बार ऐसे रिसर्च आए हैं कि टॉम एंड जेरी देखने के बाद या कुछ ऐसे जो लड़ाई फाइटिंग वाले जो कार्टून होते हैं उसको देखने के बाद पोस्ट इफेक्ट ये होता है कि बच्चा बहुत ज्यादा फाइट करने लगता है, because उसमें कोई लॉजिक नहीं होता उनके लड़ने में, तो नो रियलिटी। तो हमको अब उसमें से पॉजिटिव इनपुट डाल देना है कि ये कार्टून है, ये आपके मनोरंजन के लिए ये फाइटिंग हो रही है, बट ऐसा नहीं करना चाहिए। हमको यहाँ पे क्या करना चाहिए, हमको उसको रियलिटी फैक्ट चेक देना चाहिए। तो हमको बार बार ये इनपुट बात करते हुए देना पड़ेगा, क्योंकि ये तो लगातार होता रहेगा, एक नहीं दूसरी मूवी आएगी, दूसरी नहीं तीसरी, हम कब तक रोक सकते हैं बच्चों को। बट हम अगर उन पे को एक बार फिल्टर कर दे ब्रेन में कि what is right what is bad, तो फिर हमको बहुत ज्यादा बड़े होने के बाद चिंता की बात नहीं होगी, क्योंकि 11-12 साल तक जो आप फीड करोगे उसके बाद से उनकी पर्सनालिटी फिक्स हो जाती है। काफी कुछ चीजें आप प्रेडिक्ट कर सकते हो बाद में कि फ्यूचर कैसा बिहेव करने वाला है बच्चा, बट वो ऑल डिपेंड करेगा कि वो 10 से 11 साल तक आपने क्या फीड किया है, उसने क्या ग्रैब किया है। तो तब तक ही हमारे पास टाइम है, आप सारा कुछ फिल्टर बचपन में डाल दो कि क्या सही है क्या गलत है, गुड टच बैड टच है, या जैसे कृष्णा की स्टोरीज आती है, बाल गणेशा की स्टोरीज है। अब आज के बच्चे पोथी लेकर ये सब स्पिरिचुअल बुक्स नहीं पढ़ेंगे क्योंकि कोई भी नहीं पढ़ रहा है घर में। तो हमारे पास एक बहुत अच्छा सोर्स है अपने अध्यात्म को जानने का, तो आप वहां से शुरुआत तो करिए। अगर वो रोल मॉडल स्पाइडरमैन बैटमैन बना रहे हैं तो वो कृष्णा को भी अपना रोल मॉडल बनाएंगे, वो जिससे इम्प्रेस होंगे वो उसको रोल मॉडल बनाएंगे। तो ये हमारे ऊपर है, हमको उनको कौन सा प्लेटफॉर्म देना है, और वैसे ही फिर स्टोरी शुरुआत हो जाएगी।
जी, ये एक बहुत अच्छी बात आपने अपने बातों में कही है कि हमारा वहां पर इन्वॉल्वमेंट होना बहुत ज्यादा जरूरी है कि बच्चे को हम क्या दिखाते हैं और किस तरह से देखने की का एक नजरिया देते हैं। यदि हम उसे बताएं कि किस तरह से चीजें हुई हैं और उसके साथ बैठें। और एक चीज आपने बातों बातों में कही थी कि स्क्रीन टाइम को तोड़ने के लिए बीच बीच में उससे बात कीजिए, ताकि कंटिन्यूएशन में जो जो देख रहा है स्क्रीन को, उसके दिमाग में जो असर पड़ रहा है वो अगर आप उसको वहां पे तोड़ेंगे, ब्रेक करेंगे, तो उसके अंदर भी क्वेश्चनिंग होगी उस कार्टून कैरेक्टर को लेकर। संध्या जी, आपकी तरफ रुख करते हैं। जब हम कार्टून कैरेक्टर्स की बात कर रहे हैं तो जैसा कि मैडम ने कहा, स्पिरिचुअलिटी से भी जोड़ने का प्रयास इससे कर सकते हैं। और इसमें बहुत सारे कार्टून कैरेक्टर्स ऐसे हैं जो हमारे अध्यात्म से जुड़े हुए हैं, कुछ ऐसी कथाओं से जुड़े हुए हैं। और जब हम दूरदर्शन की भी बात करें तो दूरदर्शन में जो शुरुआती जो कार्टून कैरेक्टर्स आए थे वो कहीं ना कहीं लॉजिकल हुआ करते थे, उसमें अध्यात्म हुआ करता था, उसमें वैल्यूज हुआ करती थी, उसमें एजुकेशन हुआ करता था और हम खुद ही बच्चे को मोल्ड करते थे, हम उसको मोटिवेट करते थे कि आप इसको जरूर देखिए। तो हमें भी उस, उस तरह की चीजों को सर्च करना पड़ेगा और देना पड़ेगा। अब आपसे सवाल ये है कि जब पेरेंट्स ही बहुत ज्यादा पुश करते हैं बच्चों को कि नहीं आप यही कार्टून देखो, तो बच्चे ना वहां पर चिड़चिड़ाते भी हैं। तो ऐसे समय में जब बच्चा कुछ और देखने की चाहत रखता है और आपको ये पुश करना है कि आपको इस कार्टून कैरेक्टर को ही देखना है, तब माँ की क्या भूमिका वहां पर हो सकती है?
जैसा कि अभी मैडम ने बताया कि दोनों पहलू होते हैं, है ना, एक गुड भी होता है, बैड भी होता है।
जी।
अपन को बच्चों को बताना है कि क्या सही है क्या गलत है, जैसा कि अभी मैडम ने बताया ये चीज, क्योंकि देखो अगर अपन बोल रहे हैं बच्चों को यही देखो यही देखो, अब वो बच्चा चिढ़ गया कि मेरे को हमेशा ये, ये तो सभी में है, अपन जिस चीज को बोलेंगे ये करो तो वो बच्चा बोलेगा नहीं ये अच्छा नहीं है, उसको ये करना है।
हम्म।
अगर उसने बच्चे ने बोला ये अच्छा है और अगर अपन ने उसको बोला कि हाँ अच्छा है, तो फिर वो भले ही ना देखे, है ना, थोड़ा सा देख के भले ही छोड़ दे, लेकिन अपन ने मना किया किसी चीज को तो वो काम तो करना ही है। ऐसा सभी का रहता है, अगर बड़ों का भी बहुत को देखा मैंने, ये काम नहीं करना है तो वो जरूर करेंगे लोग, हमको करना ही है। तो ऐसा है कि ठीक है, अगर अपन को लगता है ये चीज गलत है तो अपन उस बच्चे को उसका गलत बताओ कि ये क्यों गलत है, तब बच्चा जरूर समझेगा कि हाँ ये चीज गलत है, है ना। उसका जो भी गलत है तो अपन उसको समझा सकते हैं और उसकी अच्छाई बता सकते हैं जो अपन उसको देखने के लिए बोल रहे हैं कि ये चीज देखो, इसमें ये चीज अच्छी मिलेगी तुमको, है ना, और इसमें ये चीज खराब है। तो ये बहुत जरूरी है कि अपन को बताना। और जैसा कि अभी अपन मैडम ने बोला कि 12 साल तक के बच्चे को बता दिया जाएगा कि ये, ये सही है ये गलत है, तो बच्चा समझ जाएगा। लेकिन आज के समय में क्या है कि जैसा गर्भ उत्सव संस्कार अभी चल रहा है तो उसमें भी ये बताया जाता है, और अधिकतर डॉक्टर भी अभी यही बता रहे हैं कि जो महिलाएं गर्भ में बच्चा है उस समय जो भी करती हैं तो बच्चा वही सीख जाता है, है ना।
जी। जी।
तो क्या है, छोटा बच्चा आजकल अपन बोलते हैं अरे इतना छोटा सा बच्चा कैसे मोबाइल चला रहा, इतना छोटे से बच्चे को ये सब कैसे पता है, क्योंकि उस टाइम पे जब वो पेट में था, जैसे अभिमन्यु ने पेट में बहुत कुछ सीख लिया था कि कैसे जाना है अंदर, वहां से चक्रव्यूह में बाहर आते समय क्या वो उनकी माँ सो गई थी तो वो देख नहीं पाए, सुन नहीं पाए, तो आने का रास्ता वो उनको पता नहीं था, जाने का उनको पता था।
जी।
तो वैसे ही होता है कि जैसे करेंगी वैसे ही बच्चा गर्भ में ही सीख जाएगा, बहुत कुछ तो वो वही सीख जाता है।
बिल्कुल। जी, समय, समय जो सीमा है वो अब समाप्त हो रही है। बहुत बहुत धन्यवाद आप तीनों ही मेहमानों का जिन्होंने इतने महत्वपूर्ण विषय पर अपने विचार रखे। बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, हम आशा करते हैं यदि आप भी परेशान हैं कि आपका बच्चा बहुत ज्यादा कार्टून देखता है तो आज की इस चर्चा से काफी कुछ सीखने को आपको मिलेगा। किसी और विषय के साथ होगी आपसे मुलाकात, तब तक कीजिए थोड़ी सी प्रतीक्षा, थोड़ा सा इंतजार। नमस्कार।